नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Exam Learner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग RO/ARO एग्जाम यानी कि समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए current affairs top 50 series का पांचवा सेट हल करेंगे। इसके पहले चार सेट हल कराए जा चुके हैं, जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से देख सकते हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों Unacademy पे जो है UPPSC और UPSSSC exam की यदि आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप Unacademy लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ के आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। और आपको बता दें कि Unacademy पे जो है सबसे पहले आपको तो लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा, उसके बाद अपने मोबाइल नंबर के थ्रू आप लॉगिन कर सकते हैं, फिर अपना गोल सेलेक्ट करके आप जो है UPPSC या फिर UPSSSC या किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। उसके बाद Unacademy ज्वाइन करने के एडवांटेज आप देख सकते हैं। अभी Unacademy पे UPPSC और UPSSSC exam के लिए स्पेशल प्राइस वीक चल रहा है। अभी आपको 15% और 10% का जो है अभी ऑफर जो है मिल रहा है। ये आपका 25 से लेकर के 30 नवंबर तक ये ऑफर वैलिड है। हमारा रेफरल कोड यदि आप यूज करते हैं Exam Learner तो आपको जो है एडिशनल 10% का डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। और आपको बता दें कि जो है Unacademy पे UPPSC prelims GS paper first series का जो है टेस्ट कराया जा रहा है, आप इसे ज्वाइन कर, कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। उसके बाद विजयी भव के नाम से है UPPSC PCS mains का टेस्ट सीरीज करंट टाइम्स जो चल रहा है ये आपका 8 बजे शाम को 20 क्वेश्चन का ये जो है सेट है और 20 मिनट में आपको जो है सॉल्व करना है। इसमें नेगेटिव मार्किंग भी रहेगा 1/3, इसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दे दिया गया है। फिर मेंस पेपर के लिए जो है आपका देख सकते हैं जीएस फर्स्ट के लिए आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं। और बैच कोर्सेज जो अभी अवेलेबल है UPPSC मेंस ऑप्शनल के लिए ये जो है आप ज्वाइन कर सकते हैं। फिर है आपका UPPCS mains के लिए और मेंस जीएस पेपर फर्स्ट के लिए जो है कोर्स अवेलेबल है। नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी के जो है लिंक आपको मिल जाएंगे, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों Unacademy जो है आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं ये आपका मंथली जो है यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर भी दिया गया है। और हमारे यदि रेफरल कोड आप यूज करेंगे Exam Learner तो 10% का आपको डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। तो ये रेफरल कोड आप सब्सक्रिप्शन लेते समय यूज ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों पहला प्रश्न देखते हैं कि हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा निपुण भारत कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। चार विकल्प है आपके सामने। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा, शिक्षा मंत्रालय की पहल है निपुण भारत कार्यक्रम। और वर्तमान में शिक्षा मंत्री कौन है? तो धर्मेंद्र प्रधान हैं। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक the light of Asia किसके द्वारा लिखी गई है? तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा ए ऑप्शन, जयराम नरेश के द्वारा अभी ये हाल ही में पुस्तक जो है प्रकाशित हुई है the light of Asia.
तीसरा प्रश्न है, देश का पहला अनाज एटीएम पायलट परियोजना के रूप में किस शहर में स्थापित किया गया है? तो यह गुरुग्राम हरियाणा में स्थापित किया गया। और हरियाणा के गुरुग्राम में आपको पता होगा आईएसए यानी कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर भी है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। चौथा प्रश्न है, अमेजॉन कंपनी के द्वारा भारत के किस शहर में देश का पहला डिजिटल केंद्र लॉन्च किया गया है? तो यह सूरत में लॉन्च किया गया है, सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में केंद्रीय मंत्री परिषद का विस्तार किया गया, इसके संबंध में कौन सुमेलित नहीं है? ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पूछा गया है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो धर्मेंद्र प्रधान ए ऑप्शन में दिया गया शिक्षा मंत्री हैं, बिल्कुल सही है। अश्विनी वैष्णव ए रेलवे मंत्री हैं और किरण रिजिजू पंचायती राज मंत्री दिया गया, ये आपका यहाँ पे गलत हो जाएगा। किरण रिजिजू ये आपके कानून मंत्री हैं, कानून मंत्री ना कि पंचायती राज मंत्री हैं ये। बाकी अनुराग ठाकुर खेल मंत्री हैं, ये भी सही है। तो आपसे पूछा गया है कौन सा सुमेलित नहीं है, सी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। छठवां प्रश्न है, हाल ही में प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता दिलीप कुमार का निधन हो गया, उनका वास्तविक नाम क्या था? तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही होगा, मोहम्मद यूसुफ खान उनका वास्तविक नाम था। सातवां प्रश्न है, विंबलडन टेनिस टूर्नामेंट 2021 के महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो एशले बार्टी ने, डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने नई जनसंख्या नीति 2021 से 30 की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने नई जनसंख्या नीति की घोषणा की है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। नौवां प्रश्न है, केंद्र सरकार की घोषणा के अनुसार दुनिया के सबसे लंबी राजमार्ग का निर्माण भारत में किया जा रहा है, वह है? तो सी ऑप्शन सही होगा, दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस हाईवे, जो कि ये दुनिया की सबसे लंबी वह राजमार्ग होगी। अगला जो प्रश्न है, भारत के किस राज्य में देश का पहला क्रिप्टोगेमिक उद्यान का उद्घाटन किया गया? तो यह उत्तराखंड में किया गया है, ये विकल्प सही हो जाएगा। और उत्तराखंड के वर्तमान में सीएम कौन है? तो पुष्कर सिंह धामी है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, जुलाई में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो यह आपका जुलाई में जारी हुआ है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स रिपोर्ट 2021, इसमें भारत को 90 यानी कि डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और सबसे पहला स्थान किस देश को प्राप्त हुआ है? तो जापान के पासपोर्ट को, जापान और सिंगापुर के पासपोर्ट को जो है पहला रैंक प्राप्त हुआ है और भारत के पासपोर्ट को नब्बेवां रैंक जो है प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है, किस देश में विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026 का आयोजन किया जाएगा?
तो यहाँ पे ए ऑप्शन से हो जाएगा भारत में। और अगला प्रश्न है, सितंबर 2021 में किस राज्य की विधानसभा में बाल विवाह को पंजीकृत करने के लिए एक विधेयक पारित किया गया है? तो यह पारित हुआ है राजस्थान में। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ कृषि क्षेत्र में तीन वर्ष के लिए ज्वाइंट कार्यक्रम पर समझौता किया है? तो यह इजराइल के साथ समझौता हुआ है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। पंद्रहवां प्रश्न है, युवा पीएम योजना किस मंत्रालय की यह पहल है? तो यह शिक्षा मंत्रालय की पहल है। ये ऑप्शन सही होगा यहाँ। अगला प्रश्न है, बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास J A P A D twenty one का आयोजन किस देश में किया गया जिसमें भारतीय सेना ने भी हिस्सा लिया है? तो ऑप्शन देख सकते हैं आप कौन सा सही हो जाएगा। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, रूस के साथ। और अगला जो प्रश्न है आपका, राष्ट्रीय युवा दिवस 2021 का थीम पूछा गया है, क्या है? तो इसका सही आंसर होगा ए ऑप्शन, युवा उत्साह नए भारत का। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 12 जनवरी को मनाया जाता है और इस बार का थीम रहा है युवा उत्साह नए भारत का। अठारहवां प्रश्न है, पश्चिम बंगाल में जल परिवहन में सुधार के लिए हाल ही में भारत सरकार ने किस संस्था के साथ ऋण समझौता किया है? तो विश्व बैंक के साथ समझौता हुआ है, बी ऑप्शन से हो जाएगा। और विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1944 में वर्ल्ड बैंक का स्थापना हुआ था और इसका हेडक्वार्टर है यूएसए के वाशिंगटन डीसी में। अगला प्रश्न है आपका, BBC Indian sports women of the year पुरस्कार से 2021 में किसे सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पे जो सही होगा सी ऑप्शन, कोनेरू हम्पी को जो है सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, दुनिया की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? तो सी विकल्प सही होगा, नर्मदा नदी पर किया गया है। ये दुनिया की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना है। और आपको पता होगा नर्मदा और ताप्ती दो ऐसी नदियां हैं जो कि भ्रंश घाटी से होकर के ये गुजरती हैं, यानी कि बहती हैं, और ये अरब सागर में जाकर के मिल जाती हैं और ये पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां हैं। तो यहाँ से जो है प्रश्न हमेशा बनता है, दोनों को याद रखिएगा। अगला जो प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने हेतु लॉन्च पैड योजना की शुरुआत की है? तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा, मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा। अगला प्रश्न है, भ्रष्टाचार को कम करने तथा पारदर्शिता को बढ़ाने के लिए किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा सतर्क नागरिक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है? तो ये जम्मू कश्मीर के द्वारा लॉन्च किया गया है। और आपको पता होगा जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो नए केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए हैं। केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या अब आठ हो गई है और राज्यों की संख्या भारत में अट्ठाईस है। तेईसवां प्रश्न है, जनवरी 2021 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा भारतीय प्रवासी किस देश में स्थित हैं? तो संयुक्त अरब अमीरात में। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा।
चौबीसवां प्रश्न है, हरित और स्वच्छ ऊर्जा के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से संरक्षण संरक्षण क्षमता महोत्सव यानी कि सक्षम 2021 का आयोजन किस मंत्रालय के द्वारा किया गया? तो यह पेट्रोलियम मंत्रालय के द्वारा किया गया है। सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पे जो सही होगा बी ऑप्शन सुनीत शर्मा को। छब्बीसवां प्रश्न है, देश में खिलौनों के निर्माण के विकास को बढ़ावा देने के लिए किस मंत्रालय के द्वारा टैगथॉन 2021 की शुरुआत की गई? तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा डी ऑप्शन उपरोक्त सभी के द्वारा, यानी कि शिक्षा मंत्रालय और वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय और एम एस एम ई मंत्रालय, कपड़ा मंत्रालय और सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, इन सभी के द्वारा जो है टैगथॉन 2021 की शुरुआत की गई है। सत्ताईसवां प्रश्न है, भारत के पहले इथेनॉल संयंत्र की स्थापना किस राज्य में की जाएगी? तो यह छत्तीसगढ़ में किया जाएगा। बी ऑप्शन यहाँ पे छत्तीस, बी ऑप्शन सही हो जाएगा छत्तीसगढ़। और अट्ठाईसवां प्रश्न है, कारावासों के ऐतिहासिक महत्व को देखते हुए हाल ही में किस राज्य सरकार ने जेल पर्यटन की शुरुआत की है? तो महाराष्ट्र राज्य सरकार ने जेल पर्यटन की शुरुआत की है। ये ऑप्शन सही हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है, किस रेलवे जोन ने 3.5 किलोमीटर लंबाई की सबसे लंबी मालगाड़ी वासुकी को लॉन्च किया है? तो ये दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के द्वारा जो है लॉन्च किया गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और यह जो है 3.5 किलोमीटर लंबाई की सबसे लंबी मालगाड़ी है, नाम इसका वासुकी दिया गया। तीसवां प्रश्न है, देश का सबसे बड़ा मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क किस शहर में बनाया जा रहा है? तो यह अहमदाबाद में बनाया जा रहा है। बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। इकतीसवां प्रश्न है, हाल ही में किन दो देशों की वायु सेनाओं के बीच यक्स डेजर्ट नाइट दो दो हज़ार इक्कीस युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया? तो यह भारत और फ्रांस के बीच किया गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अभ्यास का नाम है यक्स डेजर्ट नाइट 21। बत्तीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो अमित केसरवानी को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। सी विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शहर को पॉलीथीन मुक्त बनाने के लिए किस नगर निगम के द्वारा थैला बैंक की शुरुआत की गई है? तो लखनऊ नगर निगम के द्वारा थैला बैंक की शुरुआत की गई है और यह जो है इसका उद्देश्य है कि शहर को पॉलीथीन मुक्त बनाना है। चौंतीसवां प्रश्न है, 2 मार्च 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मैरीटाइम इंडिया समिट का उद्घाटन किया। इसमें कौन सा देश सहयोगी देश रहा है?
तो इसमें डेनमार्क सहयोगी देश के रूप में रहा है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पैंतीसवां प्रश्न है, मार्च 2021 में भारत तथा बांग्लादेश के बीच मैत्री सेतु पुल का उद्घाटन किया गया। यह पुल किस नदी पर बनाया गया है? तो यह फेनी नदी पर बनाया गया है। काफ़ी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। छत्तीसवां प्रश्न है, हाल ही में किस देश के एक बड़े मालवाहक जहाज के कारण स्वेज नहर का मार्ग बाधित हो गया था? तो यह है ताइवान, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ताइवान का एक जो है बड़ा मालवाहक जहाज था जिसके कारण जो स्वेज नहर का मार्ग वह बाधित हो गया था। सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय द्वारा हाल ही में ग्लोबल बायो इंडिया 2021 का आयोजन किया गया? तो यह किया गया विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा। सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला प्रश्न है अब कि इसरो ने ब्राजील के अमेजोनिया फर्स्ट सहित 18 अन्य उपग्रहों को किस प्रक्षेपण यान के जरिए लॉन्च किया है? तो यान का नाम है P S L V C fifty one. D option यहाँ पे सही हो जाएगा। और इसरो का फुल फॉर्म आपको पता ही होगा, Indian space research organisation, headquarter है कर्नाटक के बेंगलुरु में। इसकी स्थापना हुई थी 1969 में और वर्तमान में इसके जो हेड हैं वो हैं डॉक्टर के सिवन। अगला प्रश्न है, इंडियन सुपर लीग 2020-21 की विजेता टीम कौन बनी है? तो यहाँ पे ये ऑप्शन सही हो जाएगा, मुंबई सिटी एफसी। और अगला प्रश्न है कि ऑल इंग्लैंड बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब किस पुरुष खिलाड़ी ने जीता है? तो लीजी जिया ने जीता है। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि तीरथ सिंह रावत के इस्तीफे के बाद उत्तराखंड के मुख्यमंत्री का पद किसे सौंपा गया है? तो आपको बताया गया है पहले पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के वर्तमान में वह मुख्यमंत्री हैं और किनके इस्तीफे के बाद ये मुख्यमंत्री बने हैं? तो तीरथ सिंह रावत इसके पहले मुख्यमंत्री थे उत्तराखंड के। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र सरकार ने किस प्रसिद्ध गायिका को वर्ष 2020 का महाराष्ट्र भूषण प्रदान करने की घोषणा की? यहाँ पे सी विकल्प सही होगा, आशा भोसले को। तैंतालीसवां प्रश्न है, देश का पहला पूरी तरह से विद्युतीकृत रेलवे जोन कौन बन गया है? तो यह है पश्चिम मध्य रेलवे। बी विकल्प यहाँ पे सही हो जाएगा और यह देश का पूरी तरह से विद्युतीकृत रेलवे जोन बन गया है। चौवालीसवां प्रश्न है, जम्मू कश्मीर में दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्च ब्रिज का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो यह चिनाब नदी पर किया गया है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पैंतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश में भारतीय इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र द्वारा Sanskrit learning app little Guru को लॉन्च किया गया?
तो बांग्लादेश में। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। छियालीसवां प्रश्न है, चीन पर निर्भरता को कम करने के लिए भारत ने किस देश के साथ एस सी आर आई पहल की पहल शुरू की है? तो यह जापान और ऑस्ट्रेलिया जो है दोनों के साथ, यानी कि डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ए और बी। सैंतालीसवां प्रश्न है, हाल ही में लॉन्च की गई पुस्तक all time favourites for children किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखा गया है रस्किन बॉन्ड के द्वारा, बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ पे। अड़तालीसवां प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक 2020 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन है, इस ओलंपिक में पदक तालिका में अमेरिका शीर्ष स्थान पर रहा। और दूसरा है कथन इसमें कि इस ओलंपिक में पदक तालिका में भारत का स्थान अड़तालीसवां था। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? तो यहाँ पे जो सही हो जाए सी ऑप्शन, दोनों कथन सत्य हैं। यानी कि टोक्यो ओलंपिक 2020 कहाँ पे आयोजित हुआ? तो जापान के टोक्यो में आयोजित किया गया 2021 में। और इस ओलंपिक में पदक तालिका में अमेरिका वह शीर्ष स्थान पर रहा, यानी टॉप पर। और भारत का रैंक इसमें अड़तालीसवां था। और भारत ने कुल कितने पदक जीते थे? सात, जिसमें एक गोल्ड मेडल था। अगला प्रश्न है, बजट में घोषित प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना के तहत आवंटित राशि है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, चौंसठ हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए। और अंतिम क्वेश्चन है कि 2021-22 के केंद्रीय बजट का कुल व्यय यानी कि खर्च कितना है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, चौंतीस लाख तिरासी हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए। तो दोस्तों जो है ये था आपका current affairs top 50 का पांचवा सेट। इसके पहले चार सेट अपलोड हो चुके हैं, जो लोग नहीं देखे हैं चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से सभी सेट को हल कर सकते हैं। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।